दोस्तो सब्सक्राइब करो सेवन स्टार टेक को और साथ में इस घंटी बेल आइकन को भी दबा दो ताकि आपको ऐसे वीडियोस मिलती रहें बहुत बहुत सब्सक्राइब कर दोस्तो आप सभी का सेवन स्टार टेक यूटूब चैनल पर दोस्तो मेरा नाम है अशिश पांडे और आज मैं दोस्तो आपको बताने वाला हूँ कि आप important questions या फिर important topic कहां से निकाल सकते हैं कैसे ढूणे उनको जो important होता है आप copy किताब लेके घूमते रहते हैं मेरे important questions के निशान लगा दो बंदों को ढूर्टे रहते हैं कि मेरे important questions के निशान लगा दो आपको पता ही नीए कि important क्या है جो paper में आने वाला है क्योंकि इस समय पे आपको पूरी book नहीं पढ़नी है इतना time ही नहीं है आपको सिरिफ important questions को ही पढ़ना है तो इसलिए important questions को यहाँ पर जरूर तैयार करना है वो आपको कहां से मिलेंगे इस वीडियो में मैं वही बताने वाला हूँ तो उसके लिए आपको सबसे पहले तो दोस्तो sample question paper और पिछले कुछ question papers को मतलब कम से कम 3 साल के question paper तो आपको देखने ही पड़ेंगे उसकी मदद से ही आपको पता चल सकता है कि important questions क्या होने वाले हैं इस साल जो इस साल important topic होगा वो पिछले 3 साल के question paper में कई न कई हर बार कुछ ऐसे questions या topic होते हैं repeat होते हैं घुमा फिरा के उनको समझ लीजिए कि यह important है definitely है अगर यह हर साल आ रहा है तो इसका मतलब इस साल भी आएगा और दूसरी चील sample question paper में भी आपको पूरा पूरा idea लग जाएगा कि sample question paper में यह questions हैं तो इस साल भी यह question आएगे इन दोनों के link में नीचे description में दिये हैं तो वहाँ से आप चेक करके sample question paper और इनको download कर सकते हैं तो अगर आपको निकालना है कि वो important question आपको पता चल जाएगा उन questions को ही देखने से और दूसरी चीज important topics और question निकालने के लिए आप book को भी दोस्तों खरीज सकते हैं चाहे तो online खरीद लीजिए पर online में साथ time लग जाए तो आप offline अपने दुकान किसी भी पास में जाके वहाँ से खरीज सकते हैं sample question paper उसकी मदद से भी आप अगर important questions उसमें दिये होते हैं बहुत सारे और important topics भी दिये होते हैं पहले से question solve भी दिये हैं और कुछ questions आपको दिये गए हैं sample के तौर पे कि आप उनको solve करिये और अपनी practice करिये यहां पर सबसे ज़्यादा जरूरी होता है आपको तीन घंटे में आ आप तीन घंटे में उसको नहीं कर पाते हैं क्योंकि आपने पहले practice ढंग से नहीं करिये उस papers को solve करने की पूरी practice करो ताकि आप तीन घंटे में अपना paper solve कर पाओ तो बस इस वीडियो में इतना ही और इसकी मदद से आपको definitely आपके important questions और topic मिलेंगे और वो आपको बहुत ह ज्यादा फायदा करेंगे आपके paper में इस चीज को जड़ू try करना और इस वीडियो को इसी बात में एक like कर दीजिए और अगर आप में को instagram पे follow नहीं करते हैं तो वहाँ पर follow कर लीजिए और नीचे आपको उसका link मिल जाएगा description में साथी में उसी के नीचे आपको एक ला झाल